हे गुद मॉनिंग फ्रेंड्स आपका स्वागा था है सीफोसिव लिंग चैनल पर आज हम आपको बताते हैं हाव तो बेंड रिन्फोस्ट इन प्रोस बैरियर आई स्टार्ट करते हैं पहले हम स्टिप्स के लिए मार्किंग कर लेते हैं जो जो हमें रिक्वार्मेंट है इसका मार्किंग कर रहे हैं यह जहां जाट अपने को में अपने को बेंड इंड़ करना है अपने मार्किंग करने चाहिए जहां में 100 mm-700 mm-300, 350-300 एस पर रिक्वार्मेंट पर ड्राइंग हम इसकी मार्किंग कर लेते हैं ताकि अपने को बेंडिंग करते टाइम दुबारा से इसका मार्किंग ना करने पड़े यह बेंडिंग ने 90 डिग्री पर बेंड किया है हमने उसके बाद जो हमारा सेकंड मॉस्ट पॉर्शन है उसको भी हमने बेंड करना है 45 डिग्री के एंगल पर यह मार्किंग प्लेस करके अभी हम इसको बेंड कर रहे हैं 45 डिग्री एंगल पर यह हमने बेंड कर लिया है अभ भी फिर से अपने को इसको बेंट करना है 45 डिग्री के एंगल पर यह अपना टोप पार्ट है और यह मशीन अपनी पोरवर्ड और बेकवर्ड तोनों टाइप में काम करती है और ओटर मैन्यूल दोनों और अभी मारा टोप पार्ट रह गया है जो अपने को बेंट करना है 100 mm स आए देखिया भी क्रोस बैरियर का स्टील यह फाइनल इसका टाच-प अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक सुस्क्राइब और शेयर थैंक्स वाचिंग